हरे कृष्णा, कैसे हैं आप सभी? आई बिलीव आप सब बढ़िया होंगे। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है वो बहुत ही ब्यूटीफुल होने वाला है, ठीक है? तो आज के इस टॉपिक में हम देखेंगे कि आपकी पहली first morning after marriage with spouse, ठीक है? तो थोड़ा कम, मैं थोड़ा धीरे बोलूँगी क्योंकि मेरी आवाज़ निकल नहीं रही है, ठीक है? तो थोड़ा सा आप लोग एडजस्ट करना, ओके? <coughs> देखते हैं कि क्या आती है आपकी रीडिंग। सबसे पहले हम कार्ड्स को शफल कर लेंगे और आप भगवान जी का नाम लीजिए, मैं आपके लिए दो कार्ड्स निकालती हूँ, pile one and pile two, ठीक है? देखते हैं आपकी क्या रीडिंग आती है। पहली सुबह शादी के बाद। <laughs> बहुत अच्छी, बहुत अच्छा टॉपिक है, बट मैं बहुत, मतलब मुझे बहुत दुख हो रहा है कि मेरी आवाज़ थोड़ी वैसी हो रखी है क्योंकि काफ़ी कोल्ड हो गया था, काफ़ी सर्दी लग गई थी, जिस वजह से गला बैठ गया। तो अभी तो वक्त लगेगा गला सही होने में। होपफुली कल या परसों तक शायद सही हो जाए, पता नहीं, कभी भी सही हो सकता है। सो आप सब भी अपना अपना ध्यान रखिए। देखते हैं कि क्या आती है आपकी reading. Okay, pile one and pile two, ठीक है। सो पाइल वन आपके लिए आया है फिफ्थ चक्र आर्कएंजल गैब्रियल, ठीक है। और पाइल टू आपके लिए आया है द थिंकिंग मैन, ओके। तो आप देख सकते हैं कौन सा आपको ज़्यादा अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। अगर मैं इस कार्ड से देखूं तो मुझे काफ़ी ना म्यूज़िकल वाइब आ रही है, म्यूज़िकल काफ़ी songs, musical vibe, instrumental, like कुछ ऐसा, ओके, काफ़ी मतलब इंजॉइंग। और अगर पाइल टू को देखें तो पाइल टू क्लियरली विजिबल है थिंकिंग मैन, कुछ सोच विचार करना, किसी की कोई प्लानिंग, कुछ सरप्राइज़, ठीक है, तो ऐसा। तो यहाँ से मुझे थोड़ी पार्टी वाइब आ रही है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ी सरप्राइजिंग वाइब आ रही है, ओके, यहाँ से इंजॉयमेंट वाली वाइब और यहाँ से थोड़ी सरप्राइजिंग वाली वाइब। तो आप देख लेना आपको कौन सा सबसे ज़्यादा अपनी ओर आकर्षित कर रहा है।
और आप अपने नेम इनिशियल के अकॉर्डिंगली भी आ, चुन सकते हैं तो ध्यान से सुनना ठीक है? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ठीक है? तो आपका सिलेक्शन हो गया है। अब आप देख लो आपको नेम इनिशियल के अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करना है या जो कार्ड आपको अपनी ओर बुला रहा है उस अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करना है। ठीक है? तो आप अपने पास सेलेक्ट कर लीजिए, मैं मिलूँगी आपको आपकी रीडिंग में। राधे राधे पहलवान, चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। सॉरी, मेरी आवाज़ थोड़ी ख़राब हो गई है क्योंकि गला बैठ गया है, इसलिए। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा आ, सुन लीजिएगा, अपनी रीडिंग देख लीजिएगा, सुन लीजिएगा, ठीक है? तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना, ठीक है? जब तक कि तबीयत ठीक नहीं हो जाती तब तक तो गला ऐसे ही रहेगा। तो होपफुली कल परसों तक सही हो जाए। चलिए सबसे पहले हम लेंगे प्रभु का नाम, फिर उसके बाद आपकी रीडिंग करेंगे शुरू और देखेंगे आपकी First Morning After Marriage कैसी होगी, ठीक है? देखते हैं। ओके। हम्म। ठीक है, ओके।
वो आपसे कहना चाहते हैं कि उनसे मिले बिना तो आप परिवार वालों से मिल नहीं सकते हो। तो आपको ये ज़रूरी रहेगा कि शादी के बाद जो पहली सुबह होगी वो सबसे पहले आप अपने स्पाउस का चेहरा देखकर ना खोलें। <laughs> ठीक है, शुरुआत करें मतलब। ओके, तो वो कुछ इस तरीके से आपसे बोलना चाहते हैं कि सबसे पहले चेहरा ना आप उन्हीं का ही देखना और सबसे बाद में मिलना, ठीक है। तो रीडिंग करते हैं शुरू। हे भगवान, कृष्णा, राधा मैया, चलो। तो यहाँ से जो रीडिंग आ रही है ना आप लोगों के लिए, वो ये आ रही है, we have the king of cups and the high priestess, ठीक है। आपके स्पाउस आज बहुत जल्दी उठ गए हैं और वो देख रहे हैं कि आप कब तक उठते हो, अभी आप नहीं उठे हो। वो मतलब जैसे होता है ना कि जब सुबह होने वाली होती है, बिल्कुल जो बिल्कुल ब्लू ब्लू सा जब स्काई होता है उस टाइम पर, थोड़ा हल्का हल्का मतलब थोड़ी अंधेरा भी होता है और थोड़ा ब्लू ब्लू स्काई भी दिख रहा होता है। तो मतलब आप रिलेट कर पा रहे हो कि मैं किस टाइम की बात कर रही हूँ। लाइक आप समझ लो पाँच साढ़े पाँच के आसपास का टाइम, ठीक है। तो ये उठ गए हैं साढ़े चार से पाँच साढ़े पाँच के बीच में, जल्दी उठ गए क्योंकि इनको नींद ही नहीं आ रही थी। और ये देख रहे हैं कि आप कब तक उठोगे। थोड़ी ही कुछ पंद्रह बीस मिनट बाद या आधे घंटे बाद आपकी आँख खुलती है और आपके स्पाउस आपके सामने ऐसे ही खड़े हुए हैं, या तो लेटे हुए हैं तो आपको देख रहे हैं, खड़े हुए हैं तो भी आपको देख रहे हैं, जस्ट लुकिंग एट यू, कब तक उठोगे। और जैसे ही आप उठे ना, आपके चेहरे पर इतनी मुस्कुराहट आ गई और वो एकदम से आए और आपको गले लगा लिया। मतलब ऐसे ना आप बेड पे हो, उन वो खड़े हुए हैं, या फिर वो ऐसे, अगर देखो हम लेते हैं कि वो खड़े हुए हैं, ठीक है, कि दो पोस्टर्स मुझे नज़र आ रहे हैं और हक करने वाला हाजिर है, तो यहाँ से ये चीज़ रिलेट होती है कि वो आ रहे हैं, आपको हक कर रहे हैं और आपके बालों पर ऐसे हाथ लगा के कह रहे हैं कि उठ गए, चलो जल्दी से फ्रेश होकर और पूजा आरती करके सबसे मिलो, लेकिन उससे भी पहले मुझसे मिलना। तो आप कह रहे हो कि ठीक है देखते हैं। अब जैसे आपने कहा देखते हैं, उन्होंने आपका ऐसे हाथ पकड़ा और आपको जाने दिया, कह रहे पक्का वादा, सबसे पहले मुझसे मिलना पड़ेगा। आप कह रहे हो अभी भी तो तुमसे ही मिली हूँ। तो <clears throat> अब आप जा रहे हो नहाने के लिए और मतलब ऐसा लग रहा है वो ऑलरेडी तैयार है। वो बस वेट कर रहे हैं कि जैसे ही आप नहा के बाहर निकलो तो वो आपको थोड़ा सा बैठाए, कुछ खिलाएँ पिलाएँ, ठीक है, थोड़ी आपकी खातिरदारी करें। बट उन्हें पता नहीं होगा कि आप सुबह सुबह कुछ खाते नहीं। मुझे लग रहा है कि जो पायलवान है ना, वो सुबह सुबह ज़्यादा कुछ खा नहीं पाते, ज़्यादा कुछ पी नहीं पाते, या फिर आपका ये भी हो सकता है कि आप पूजा से पहले कुछ नहीं खाते हो। दोनों बातें हो सकती हैं, उनमें से कोई भी एक बात हो सकती है। सबके अपने अपने बिलीव भी हो सकता है या आपकी कोई हैबिट भी हो सकती है, ठीक है। तो अब जैसे ही आप बाहर आए ना, आज आपने ब्लू कलर का सूट पहना है या कुछ ब्लू कलर का आउटफिट पहना है, उनको आप ना ब्लू, येलो, ऑरेंज, ब्राउन, ठीक है, रेड, रेड भी थोड़ा ब्राउनिश, ठीक है, और या जो रस्टी कलर होता है ना, रस्टी कलर वो वाला, या फिर थोड़ा पिंकिश पर्पल, ये जितने भी कलर्स मुझे यहाँ नज़र आ रहे हैं मैं वही बता रही हूँ आपको। इनमें से कोई भी कलर पहना, लेकिन ब्लू बहुत प्रोमिनेंट है। तो जो आपने आज आउटफिट पहना है ना, उसे देखते देखते उनकी सीटी निकल जाती है, मतलब वो आपको सीटी मारते हैं। अब जब वो आपको ऐसे सीटी मार रहे हैं ना, आप कह रहे हो ओए शादी के बाद इतने बदमाश हो गए तुम। वो कह रहे नहीं नहीं ये तो अचानक हो गया, ऐसा करना नहीं था लेकिन ये अचानक हो गया, सॉरी। हाँ। तो अभी आपके पीछे से आए, आपको मिरर में देखने लग गए। अगर आप चूड़ियाँ पहनोगे, ठीक है, अगर आप चूड़ा नहीं पहनते हो, अगर आप चूड़ियाँ पहन पहनोगे तो आपको चूड़ियाँ बनाने लग गए, या फिर वो आपके चूड़े को ऐसा हाथ लगाने लग गए, मीन्स आपके हैंड्स को जो मेहंदी से भरे हैं, चूड़े से भरे हैं, उसे हाथ लगाने लग गए। अगर आप कोई रिंग पहन रहे हो तो आपको रिंग पहना रहे हैं, अगर आपको इयर रिंग पहन रहे हो तो इयर रिंग पहना रहे हैं। मीन्स वो आपको हेल्प कर रहे हैं आपके मेक ओवर करने के लिए, आपको तैयार करने के लिए। तो आप कह रहे हो कि अब पायल भी तुम ही पहना दो। कह रहे ठीक है। बैठाया, बड़े प्यार से पायल पहनाई, और जैसे ही उठे ना, नीचे से ऊपर उठे, तो आपके दोनों हाथों को ऐसे पकड़ लिया, एक हाथ आपका अपनी कमर पे रखवाया और एक हाथ पकड़े रखा और कहा कि अब बताओ मिली ना तुम मुझसे पहले। अगर ओ मतलब ये तुम्हारा इरादा था, ये इसीलिए सब कुछ हो रहा था कि मैं सबसे पहले तुमसे मिलूं, लेकिन ये गलत है, बहुत वेरी रॉन्ग, ये दिस इज़ वेरी रॉन्ग. अरे कुछ रॉन्ग वॉन्ग नहीं है। हाँ अब मुझे पता है तुम्हें पूरा दिन बिज़ी रहना है, बहुत सारे गेस्ट आने हैं, उस दौरान मेरा तुमसे मिलना ही नहीं हो पाएगा, तो प्लीज़ थोड़ा सा तो रहम कर लो अपने नए नए पतिदेव पर। <laughs> तो यहाँ पर थोड़ी बातचीत आपकी होती है, देखते हैं किस बारे में बातचीत होती है, ठीक है, किस बारे में बातचीत होती है।
हम्म। कि ये जो बातचीत वाला कंसेप्ट है ना, ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है यहाँ पर। देखो, आज अगर आप नर्वस हो रहे हो कि आप किसी का दिल जीत पाओगे कि नहीं जीत पाओगे, तो आज वो आपको कह रहे हैं तुम्हें इस बात से डरने की ज़रूरत नहीं है तो तुम किसका दिल जीत पाओगे और किसका नहीं। मुझे पता है तुम में इतनी काबिलियत है कि तुम सबका दिल जीत पाओगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हम बस यही सोच के रहें कि हमें सबका दिल जीतना है। हमें अपनी ओरिजिनलिटी सामने रखनी है, चाहे किसी को वो अच्छी लगे चाहे किसी को वो ना अच्छी लगे, लेकिन हमें पता है हमारे एटिकेट्स क्या है, हमारी मैनर्स क्या है, हमारी ओरिजिनलिटी क्या है। तो तुम्हें इस चीज़ से डरने की ज़रूरत नहीं है कि तुमने किसका दिल जीता और किसका नहीं। जिसका जीत लिया उसका बहुत है। इसीलिए नर्वस नहीं होना तुमने। आपके कंधों पर ऐसे हाथ रख के वो ऐसा बोलते हैं, तुम्हें नर्वस नहीं होना, हाँ, ऐसे आपके चेहरे को पकड़ के, और आपको गले से लगा के कहते हैं कि कुछ भी एक मन में मत रखना, जो भी हो मुझे आके बोलना, मैं सुनूंगा, और अगर मैं ना सुनूँ ना तो मेरा कान पकड़ लेना और मुझे अपनी ओर खींच लेना, तो फिर तो मैं पक्का सुन लूँगा। <laughs> ठीक है, मतलब वो थोड़े थोड़े ना रोमांटिक होंगे। आपकी जो फर्स्ट मॉर्निंग होगी ना वो फुल ऑफ जेंटलनेस, मतलब बहुत सॉफ्ट एंड जेंटल वे में वो आपको उठाएंगे, आपका वेट करेंगे कब तक मेरी प्रिंसेस जागती है, ठीक है। और जब आप जागोगे तो आपको ना पहले ही ऑर्डर कर देंगे कि भाई पहले मुझसे मिलना तैयार होकर, पहले मुझसे मिलना, फिर सबसे मिलना। फिर थोड़ा सा आपको हो सकता है हेल्प करें कुछ ज्वेलरीज पहनाने में, तैयार करने में, आउटफिट सेलेक्ट करने में, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ नहीं आई लेकिन हो सकता है। फिर आपको वो ऐसी बातचीत आपके साथ करें जिससे आपका आपके अंदर कॉन्फिडेंस भरे। नाउ सी और क्या होता है आगे, और आपका दिन कैसा बीतता है। तो जैसे ही वो आपको ये बात बोलते हैं, आप सभी घर वालों से भी, आप the four of wands here, सबसे मिलते हो बिना खुद को बदले, आप जो हो वही सामने दर्शाते हो, पेश आते हो। हर जगह हर जगह वो तारीफ़ सुन रहे हैं कि आप एक अच्छे घर से आए हो, आपके अंदर बहुत मैनर्स है, आप एक अच्छे घर के व्यक्ति लगते हो, आपके घर वालों की प्रशंसा हो रही है। इनफैक्ट आपके SPOUSE तो आपके घर वालों की इतनी प्रशंसा कर रहे होंगे सबके सामने, जिससे कि आपको गर्व होए। आपको ऐसा ना लगे कि मतलब होता है ना, लड़के वालों के सामने लड़की वालों को बिल्कुल ही साइड कर दिया, ऐसा ना लगे। इसीलिए वो आपके पेरेंट्स को, आपकी फैमिली की अच्छी चीज़ें बता रहे होंगे कि उन्होंने ये किया, ऐसे किया, वैसे किया, मतलब वो कितने अच्छे हैं, कितने सॉफ्ट है, कितने अंडरस्टैंडिंग है, कितने स्ट्रॉन्ग है वो। मुझे तो गर्व है, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि वो मेरे mother in law father in law हुए और मुझे इतनी अच्छी वाइफ मिली। मतलब वो हर किसी के सामने आपके और आपके घर वालों की प्रशंसा कर रहे होंगे, जिससे किसी को भी ना एक चुटकी भर का भी ना मौका ना मिले कमी निकालने का, और जो निकालता है वो यहाँ से निकल जाए। वो इस चीज़ के लिए भी रेडी होंगे। तो वो सिर्फ आपके साथ लॉयल नहीं, आपके घर वालों के साथ भी लॉयल होंगे। जब आप ये सब होते देखते हो ना, आप ये उनसे अकेले में जाकर बोलते हो पूरा दिन ख़त्म होने के बाद कि इस आज जो भी प्रशंसा हुई है उसकी हकदार मैं नहीं हूँ, तुम हो। काश हर एक लड़की को ऐसा पति मिले जो अपनी वाइफ की और उसके घर वालों की, सबकी इज्जत का ख्याल रखे। I really love you. जब आप ऐसा बोलते हो ना, उनके दिल को सुकून मिलेगा और वो उस दिन खुश हो जाएंगे कि हमारी पहली सुबह कितनी अच्छी गई। तो आने वाली हर सुबह हम दोनों ऐसे एक दूसरे के साथ साथ होंगे, पास पास होंगे। मतलब आपकी जो पहली सुबह होगी ना, उसमें ये सारी चीज़ें में से कुछ कुछ चीज़ें हो सकती हैं। और जब ये चीज़ें होंगी ना, we have the woman holding heart, आपका दिल चाहेगा उन्हें प्यार करने का, आपका दिल चाहेगा उनकी प्रशंसा करने का, वो भी सिर्फ उनके सामने नहीं, सबके सामने। आपका दिल खुश हो जाएगा उनकी लॉयल्टी को देखकर, उनके व्यवहार को देखकर, सिर्फ आपके लिए नहीं, आपके परिवार वालों के लिए भी। आपका दिल खुश हो जाएगा कि वो हर एक चीज़ में आपका हाथ बटाएंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ नई बहू नई बहू करेगी, घर का बेटे की तो जैसे बस घर का बेटा भी करेगा। तो मतलब वो हर एक चीज़ में ना एडजस्ट करेंगे, जहाँ जहाँ पॉसिबल हो सकता है हर एक चीज़ में आपको हेल्प करेंगे। आपको किसी के सामने अकेला नहीं छोड़ेंगे कि आप डरो ना, क्योंकि आपके लिए सब कुछ पहली बार है। लेकिन इन लोगों से वो पहले भी मिल चुके हैं और कई बार मिल चुके हैं, तो इसलिए वो आपके साथ साथ होंगे।
और वो बीच बीच में थोड़ा रोमांस करने की भी कोशिश करेंगे, लाइक कभी हाथ पकड़ने की कोशिश, कभी आँखों ही आँखों में बातें करने की कोशिश, कभी जानबूझ के सीटी मारने की कोशिश, ठीक है? कभी आपका कोई सामान छुपा लिया और कहा कि तुम्हें वहाँ मिलेगा, मैं देने आ जाऊँ, मैं मैं ढूँढने आ जाऊँ, मैं ढूंढ के दे दूँगा। इस तरीके से आपको बुलाने की कोशिश अकेले में, तो वो ऐसी चीज़ें भी करेंगे, लेकिन आपकी फ़र्स्ट मॉर्निंग बहुत अच्छी बीतेगी। चलिए देखते कुछ मैसेजेस, बहुत प्यारी रीडिंग आई है। काश मेरी आवाज़ भी ठीक होती तो मैं इस रीडिंग में आपको और भी अच्छा लगता, बट क्या करूँ, अरे मेरे तो हाथ में नहीं है ये चीज़। Promise me you will never cry because of judgements. तो देखा उन्होंने सीधा सीधा बोल दिया, आप बिल्कुल भी रोगे नहीं किसी की जजमेंट से। दो दो चार लोग बोलेंगे, दो चार लोगों की बातें सुन के आपने परेशान नहीं होना है। एक्साइटमेंट एंजॉय, उनको तो बहुत खुशी होगी, एक्साइटमेंट होगी आपको सबसे मिलवाने की, आपको वो पहले आ, ना न्यूली वेड के रूप में देखने की पहली सुबह। आखिर तुम्हें भी मुझसे प्यार हो ही जाएगा। अगर आप प्यार नहीं जताते हो ना तो आपको क्या करेंगे, कोई बात नहीं, तुम्हें मुझसे प्यार हो जाएगा। Always slept by your side no matter what. तो वो तो आप ही की साइड सोएंगे, आप ही की तरफ सोएंगे, चाहे लड़ाई हो, झगड़ा हो, नाराज़ हो, गुस्सा हो, कुछ भी हो, कह रहे हैं। न्यू जॉब, करियर चेंज, शादी के बाद उनके करियर में काफ़ी चेंजेस आएंगे जो कि अच्छे हो सकते हैं। योर सीक्रेट एडमायरर, आपके स्पाउस ना, देखो ऐसा होता है ना, आपको मैं बताती हूँ, जब बच्चा स्कूल जाता है तो पेरेंट्स डरे हुए होते हैं ना, पहली पहली बार जब स्कूल जाता है, बिल्कुल उनके अंदर वही डर होगा अंदर से भी कि वो थोड़ा डरे हुए होंगे जब आप सबसे मिलोगे, लेकिन वो आपके साथ होंगे, तो इसलिए उनका डर थोड़ा कम होगा। डर उनको भी होगा लेकिन उन्हें पता होगा आप संभाल लोगे। यू आर माई स्माइल, तो आप उनकी स्माइल हो, आप उनकी खुशी हो। एंड लास्ट, अदा आय हाय अदा, ये एक सॉन्ग है, आप सुनना, <laughs> आपके लिए आ रहा है। सो, ये था आज का एक बहुत ही ब्यूटीफुल टॉपिक, बहुत ही ब्यूटीफुल रीडिंग। आई होप आप सबको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक Subscribe Comment ज़रूर करिएगा। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री राधे कृष्णा, हरि बोल, श्री राधे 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 पाल्टू। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं आपके फ्यूचर स्पाउस के साथ आपकी पहली मॉर्निंग, आपकी First Morning After Marriage कैसी होगी, ठीक है। तो प्लीज़ मैं दोबारा बता देती हूँ, आपको समझ ही आ रहा होगा, मेरा गला थोड़ा बैठा हुआ है तो बीच बीच में थोड़ी थोड़ी वॉइस हो सकता है क्रैक होए, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा उसमें एडजस्ट करना क्योंकि ये बोलना थोड़ा मुश्किल है, तो प्लीज़ हाँ थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। कुछ दिन की बात है, फिर मैं ठीक हो जाऊँगी तो आ, सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा आपके लिए भी।
आजकल सबको ही हो रहा है। किसी से भी, किसी भी क्लाइंट से पूछ लो, किसी नोन से पूछ लो, सबको ही ये हो रहा है कि ये मौसम बदल रहा है ना, इसलिए। सुबह गर्मी हो जाती है, शाम को ठंड हो जाती है। तो मैं तो आपको भी कह रही हूँ कि आप लोग भी थोड़ा अपना ध्यान रखना, क्योंकि बड़ा बुरा होता है फिर। <laughs> बड़े बुरे बीमार पड़ जाते हैं। बहुत ज़्यादा बॉडी पेन हो गॉड। चलो देखते हैं आपकी रीडिंग क्या आती है, लेकिन सबसे पहले हम भगवान का नाम लेंगे, ठीक है? भगवान का नाम लेते हैं और फिर उस बार आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। ओके, अच्छी बात है, ये कार्ड आ रहा है यहाँ पर, बहुत अच्छी बात है। ओके, तो जैसे कि पहले ये चीज़ थी, डिसाइडेड था कि वो आपके लिए कुछ सरप्राइज़ करेंगे और सरप्राइज़ में भी कुछ गिफ्ट हो सकता है बहुत एक्सपेंसिव, काफ़ी एक्सपेंसिव, मतलब देखो उनके हिसाब से कि वो उनकी पॉकेट कितना अलाउ करती है, है ना।
तो यहाँ से आपके लिए रीडिंग आ रही है। एक तो वो कहना चाह रहे हैं कि मना मत करना, ना मत करना, ले लेना चुपचाप, प्राइस मत पूछना। जो भी वो चीज़ देंगे आपको उसका प्राइस तो एक बार बिल्कुल मत पूछना, क्योंकि आप प्राइस पूछोगे ना कभी आप बेहोश ही ना हो जाओ <laughs> या आप लेने से इनकार ही ना कर दो। तो इसीलिए ये सब मत करना, चुपचाप ले लेना, क्योंकि तुम्हारा हक है मुझ पर, मेरी हर एक चीज़ पर, मुझसे जुड़ी हर एक चीज़ पर, तो तुम्हें हक है, ठीक है ना। और एक सॉन्ग भी ऐसा, मुझे हक है तुझको जी भर के मैं देखूँ, मुझे हक है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, अभी वो बहुत एक्साइटेड है आपको ना आपकी खातिरदारी करने के लिए कि आप आ, आप उन्हें कुछ कहो ना तो वो एकदम से भागे दौड़े चले आएंगे आपके पास। आप उन्हें किसी चीज़ की हेल्प के लिए कहो तो, बुलाओ तो वो बुलाने से आएंगे, बिना बुलाए पता है क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि वो बहुत शर्माते होंगे, बहुत शर्माते होंगे आपके स्पाउस, बहुत ज़्यादा। तो अभी क्या है, आप कुछ ऐसी अपने कपड़े वगैरह लगा रहे हो, कुछ चीज़ें कर रहे हो आप सेट वगैरह, या फिर आप अपना आउटफिट सेलेक्ट कर रहे हो, मे बी आज मैं क्या पहनूं, ठीक है, अभी नहाने जाओगे आप, ठीक है ना। तो सारी चीज़ें थोड़े कंफ्यूज दिख रहे हो उन्हें, तो कह रहे हैं कि क्या मैं तुम्हारी हेल्प करूं कि तुम्हें आज क्या पहनना है, मेरी पसंद मेरी पसंद भी देख लोगे कि मुझे क्या पसंद है। तो आपके तो हाँ हाँ श्योर श्योर आ जाओ। तो अभी जैसे जैसे जहाँ जहाँ आप हाथ कर रहे हो ना, वहाँ वहाँ से ना वो हाथ आता ऐसे ऐसा रख रहे हैं और धीरे धीरे ना धीरे धीरे आपकी ओर हाथ बढ़ा रहे हैं और आपका हाथ पकड़ रहे हैं और आपका हाथ पकड़ के सिलेक्ट करा रहे हैं कि चलो मैं हाथ पकड़ता हूँ और फिर तुम सिलेक्ट करना, चलेगा तुम्हें। तो आप कुछ बोलते नहीं, आप थोड़ा सा मुस्कुराते हो, थोड़ा सा शर्मा जाते हो। वैसे आप दोनों ही शर्मीले हो गए, लेकिन आपके स्पाउस थोड़े ज़्यादा शर्मीले हो गए, ठीक है ना। तो यहाँ पे मे बी समथिंग लाइक उन्होंने आपके लिए ग्रीन कलर या वॉयलेट कलर, गोल्डन कलर, कुछ ऐसा सिलेक्ट करा है उन्होंने, ठीक है। अब या रेड कलर, ठीक है, रॉयल ब्लू भी नज़र आ रहा है मुझे। आपके लिए सेलेक्ट करा कोई भी आउटफिट और कहा कि ये तुम पे जचेगा आज। आप कह रहे हो ठीक है, मैं जल्दी से नहा कर आती हूँ और तुम्हें दिखाती हूँ कैसा लगता है, ठीक है, चलेगा ना। तो कह रहे हाँ हाँ पक्का।
वो भी अपना डिसाइड कर रहे हैं कि वो भी कुछ ऐसा मिलता जुलता सा पहने या कॉन्ट्रास्ट में पहने तो अच्छा लगेगा ना, कपल लगोगे दोनों। तो कॉन्ट्रास्ट में पहने, सेम नहीं कॉन्ट्रास्ट में। अब जब आप बाहर निकल के आए तो आपने कहा नहीं नहीं ये मत पहनो, आज मैं सिलेक्ट करती हूँ। तो आप देखने लग गए ना, आपकी नज़र तो उनके शर्ट्स पर थी, तो ऐसा पीछे से एकदम से आके ना आपको ऐसा ऐसे पकड़ लिया और आप कह रहे हो अरे यार प्लीज़ अभी मुझे ये सिलेक्ट करने दो, अभी बहुत लेट हो जाएगा, तुम्हारा रोमांस ख़त्म नहीं होने वाला है और मेरी बैंड बज जाएगी। वो कह रहा है मैं कुछ बोल थोड़ी रहा हूँ, मैंने हग ही तो कर रखा है। अच्छा ठीक है, मैं कुछ नहीं बोल रहा, मैंने बस हग करा हुआ है, ओके। <laughs> बहुत क्यूटली बोलते हैं। अब आप उनके लिए कोई शर्ट पिक करते हो तो कह रहे कि ये पहनो, आप कह रहे हो हाँ तुम बहुत अच्छे लगोगे यार, मैंने ना अभी तक ना ये शर्ट मैंने पहनी भी नहीं है। आप कह रहे हो हाँ तभी तो मेरे सामने तुमने एक बार भी नहीं पहनी ये शर्ट, मुझे तुम्हें इसमें ही देखना है। वो कह रहे कुछ कॉन्ट्रास्ट में हो ना, आप कह रहे हो नहीं मुझे तुम्हें इसी शर्ट में देखना है, जाओ पहनो। अच्छा ठीक है पहले नहा लूँ फिर पहनता हूँ। नहा कर आए, बाहर पहन रहे हैं, एक्टिंग कर रहे हैं कि ये बटन नहीं लग रहा, बहुत टाइट है। आप कह रहे हो रुको रुको मैं लगाती हूँ, आ रही हूँ। आप ऐसे लगा रहे हो, आपकी हल्की हल्की चूड़ियाँ बज रही हैं या आपने कुछ पहन रखा है तो ना आपकी ज्वेलरी थोड़ी थोड़ी छन छन सी खन खन छन छन हो रही है। तो कह रहे एक बात कहूँ, तुम्हारी छन छन खन खन मुझे बहुत अच्छी लग रही है, इन्हें ना पहन के ही रखना। आप कह रहे हो बस कुछ कुछ दिन का शौक है, उसके बाद सब उतरना ही है। कह रहे हो ऐसे नहीं बोलते हैं, तुम्हें पता है तुम एक सुहागन हो अब और तुम्हें अब ये पहन के रखना होगा। आप कह रहे हो यार इतना नहीं, आजकल कौन इतना पहनता है। आप कह रहे हो, आपके हस्बैंड कह रहे हैं तुम सबको दिखाने के लिए पहनती हो या मुझे, मेरे लिए दिखाने के लिए पहन रहे हो या मेरे लिए पहन रहे हो। आप कह रहे हो तुम्हें अच्छा लगता है? कह रहे हैं हाँ मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरी वाइफ भी ना थोड़ा थोड़ा तो कुछ ना कुछ पहन के रखे जिससे वो छन छन खन खन होती रहे पूरे घर में। ऐसा नहीं कि मतलब मैं तरस जाऊँ उस छन छन खन खन के लिए कि तुम किसी एक करवा चौथ के दिन पहन लो या फिर किसी एक पार्टी फंक्शन में पहन लो, बस मुझे ये नहीं अच्छा लगता। लेकिन चलो तुम्हारी चॉइस है, मैं उसमें तुम्हें नहीं कहूँगा, तुम्हारी चॉइस है, मुझे जो पसंद है मैंने बोल दिया। आप कह रहे हो अब तुमने बोल ही दिया तो तुम्हें इग्नोर थोड़ी करूँगी। अच्छा तो आदर्श बीवी बन रही हो तुम, <laughs> आइडियल वाइफ। तो हंसने लग गए आप भी वो भी। अभी वो कह रहे वेट, कुछ मिसिंग है। आप कह रहे हो क्या? रुको, हल्की सी काजल लेकर आते हैं या रोली लेकर आते हैं और आपको ऐसा बीच में लगा देते हैं। बिंदी भी हो सकती है, लेकिन मुझे थोड़ा सा काजल नज़र आई थी, रोली नज़र आई थी। तो अगर आप ये दोनों भी नहीं लगाते तो आपको छोटी सी बिंदी लगा देंगे और कहेंगे कि हाँ अब अब पूरा हुआ है। अब आपके ना ऐसे स्टमक पे ऐसे हाथ रख के एक बात बोलते हैं कि कभी कभी पता है मैं क्या सोचता हूँ कि तुम इतनी सुंदर हो तो हमारे बीबी कितने सुंदर होंगे। <laughs> और कहते हो अभी तो पहला ही दिन है और तुम बच्चों की बात लेकर आ गए, मतलब तुमने क्या क्या सोच के रखा है। वो कह रहे हैं मैंने बहुत कुछ सोच के रखा है, तुम्हें पता है मैंने कितना कुछ सोच के रखा है, बहुत कुछ, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि चीज़ें पहले बताने से ना पूरी नहीं होती हैं। आप कह रहे हो बिल्कुल ठीक है, मुझे बता मत चलने देना कि तुमने क्या क्या सोचा है, तुम बस उसे पूरा करके दिखाना। आप कह आ, वो कहते हैं कि बस तुम्हारा साथ चाहिए होगा। आप कहते हो वो तो पूरी ज़िंदगी है। अब जब आप जाने लगते हो ना तो आपसे कहते हो ध्यान से चलना, कभी कहीं गिर विर ना जाओ। तो आप कह रहे हो क्यों? अरे तुम भाई आज से पहले मैंने तुम्हें कभी ऐसे लुक में नहीं देखा, या तो आपने साड़ी पहनी होगी, सूट पहना होगा, या थोड़ा सा कुछ बड़ा पहना होगा, थोड़ा संभल के चलना। आप कह रहे हो इतनी फ़िक्र तो साथ चल लो, बिल्कुल हुक्म तो करो, साथ चल रहे हैं, संभाल संभाल के लेकर जा रहे हैं, सब देख रहे हैं। तो किसी ने कह दिया कि अरे ऑफिस जाओगे तो भी तो अकेला छोड़ोगे, तो किसके भरोसे छोड़ोगे? हम्म? थोड़ा तो उसे भी अकेला रहने दो। तो जब ये बात होती है आपको बहुत शर्म आ जाती है और आपके हस्बैंड कहते हैं हाँ हाँ ठीक है ठीक है, हो जाएगा। क्या मम्मी, क्या क्या भाई, ऐसे क्यों छेड़ते रहते हो? मैं कोई उसे पीछे पीछे नहीं जा रहा, मैं बस उसे हेल्प कर रहा हूँ कि भाई इतना कुछ पहन रखा है कभी गिर विर ना जाए, हम हैं संभालने के लिए, मतलब वो गिर जाए नहीं, उसमें भी समझ है, उसे भी दिखता है, तुम्हें साथ साथ चलने की ज़रूरत नहीं। अरे वाह, क्लैपिंग होनी चाहिए इनके लिए। तो घर वालों की ऐसी कुछ दो तीन चीज़ें सुन के वो थोड़ा साइड हट जाते हैं और देखते हैं क्या होता है। अब क्या होता है, आप कुछ घर वालों से बातें कर रहे हो, घर वालों के साथ हंसी ठहाके मार रहे हो और कुछ मिठाइयाँ आपके सामने रखी हैं, तो हर कोई कह रहा है पहले बेटा ये टेस्ट करके बताओ, ये टेस्ट करके बताओ, हमें ना ये मतलब शादी के बाद रिसेप्शन होता है ना, उसमें हमें तुम बताओ तुम्हारी फेवरेट मिठाई कौन सी है, हम सबको वही आ, देंगे एज अ रिटर्न। तो अब कह रहे मम्मी कोई भी जो उनसे आपको पसंद हो। वो कह रहे नहीं, अब घर में लक्ष्मी आई है तो उसका भी तो मानना है ना, उसका भी तो मान सम्मान रखना है, तुम्हें जो पसंद है तुम बताओ, तो तुम्हारी खुशी में तो रिसेप्शन हो रहा है। तो कह रहे हैं साइड से आपके पास, मैं नहीं दिख रहा तुम्हें, मैं कुछ नहीं हूँ। कह रहे चुप रह, इतने साल हमारा दिमाग तू नहीं खाया है, अब हमारी लड़की को हमें प्यार करने दे जो हम बरसों से चाहते थे। तो थोड़ा छेड़ रहे हैं उनके घर वाले, नाराज़ होके चले जाते हैं। आप कहते हैं मम्मी दो मिनट, वो चिढ़ गए ना बहुत टेंशन हो जाएगी, वो सब हंसने लग जाते हैं। आप आते हो, अब आप अपने स्पाउस को ऐसा पीछे से ऐसा पकड़ के उनके ना पीठ से अच्छे पक जाते हो बिल्कुल। तो कहते हो बुरा मान गए, हाँ हाँ तुम्हें तो प्यार करने के लिए ना बहुत बैठे हैं, मेरे को कोई प्यार ही नहीं करता। अच्छा तुम्हें कोई प्यार नहीं करता तो मैं कौन हूँ फिर? हाँ तुम ठीक है, लेकिन तुम भी उनके साथ ना उस गैंग में ज्वाइन हो गई हो तुम भी, मेरी कोई गैंग ही नहीं है। कोई बात नहीं, कुछ समय बाद हो जाएगी। What do you mean? मतलब वो थोड़ा समझे, लेकिन आपने उसे क्लियर नहीं करा कि व्हाट डू यू मीन. अभी क्या है, अभी वो आपकी तरफ ऐसा मुड़े हैं और अब वो कह रहे हैं मुझे कोई बुरा नहीं लगा, बल्कि मुझे तो अच्छा लग रहा है कि घर वाले तुम्हारे साथ इतने फ्रेंडली हैं और तुम्हें बिल्कुल बेटी के समान प्यार कर रहे हैं। और देखो एक जो चीज़ मुझे नज़र आ रही है आपके स्पाउस की ना, हो सकता है कोई बहन ना हो तो उनके पेरेंट्स के हमेशा से ये दिल की तमन्ना रही हो, दिली तमन्ना रही हो कि उनके भी जब कोई बहू आएगी ना तो उसे बहुत प्यार करेंगे। तो यहाँ तो वो लड़कियाँ बहुत ही लकी हैं जिनको ऐसे सास ससुर मिलेंगे। ओके, और वो यहाँ कहते हैं कि मुझे कोई बुरा नहीं लग रहा, बस मैं तो मज़े ले रहा हूँ तुम लोगों के साथ, है ना। तो यहाँ पे आप उनका हाथ पकड़ते हो और उन्हें कहते हो कि चलो बताओ तुम्हें क्या पसंद है, मैं आज वही बनाती हूँ। तो कह रहे हैं मुझे क्या पसंद है वो नहीं, अब तो तुम ही बताओ तुम्हें क्या पसंद है, पहली रसोई में वही बनेगा जो तुम्हें पसंद होगा। सब लोग इसी बारे में कहते हैं। ये माहौल देखकर ना आप थोड़े कंफर्टेबल हो जाते हो। आपको ऐसा लग रहा होता है पता नहीं किसको क्या पसंद होगा क्या नहीं, मुझे हर किसी से पूछना होगा, कैसे एडजस्ट होगा, बट सब लोग आप पे छोड़ देते हैं कि तुम्हें जो पसंद है ना, तुम्हारा फेवरेट है वो आज बनाओ।
हम तो कभी और भी बनवा लेंगे। आज हम देखना चाहते हैं कि हमारी बहू को क्या पसंद है। तो इससे आप बहुत कंफर्टेबल हो गए होगे और आपके स्पाउस आपको हेल्प भी करेंगे, घर के कुछ मेंबर्स हेल्प करेंगे आपको और घर में हर कोई ना आपसे आदर सत्कार से प्यार प्यार भी करेगा और बात भी करेगा। और आपके स्पाउस ना आपको कॉन्टीन्यूसली स्टेयर करेंगे जब भी उन्हें मौका मिलेगा। तो उस टाइम पे या तो आप उन्हें कलछी दिखा दोगे या आप उन्हें मुँह चढ़ा दोगे या आप उन्हें कहोगे अभी कंप्लेंट करो करो करो, मम्मी से कंप्लेंट करो, ऐसे ऐसे उन्हें धमका दोगे। तो कुछ ना कुछ आप करते रहोगे जिससे कि ना वो थोड़ा कंट्रोल में रहे। और जैसे ही उनको अकेला मौका मिलता है ना, वो कहते हैं अब कहाँ जाओगी, अब कौन सा बहाना बनाओगी? अगर अब मैं कोई बहाना नहीं बनाऊँगी, अब मैं तुम्हें देखूँगी और देखती हूँ तुम कैसे नहीं शर्माते। जैसे ही आप उन्हें देखना शुरू करते हो ना, आई कांटेक्ट वाला गेम शुरू हो जाता है और लिटरली आप हार नहीं रहे हो, वो हंस रहे हैं, वो मुस्कुरा रहे हैं, वो आपको हंसाने की कोशिश कर रहे हैं, वो कह रहे हैं अच्छा अच्छा बाबा सॉरी, शांत हो जाओ, ऐसे मत देखो मेरे को शर्म आ रही है। आप उनका हाथ पकड़ के कह रहे हो समझ गए ना आप, अब ऐसे मत देखना। कह रहे हैं अब तो मैं पक्का देखूंगा, कम से कम मुझे तुम्हें निहारने का मौका तो मिलेगा इस गेम के ज़रिए से ही। <laughs> मतलब ये थोड़ी बातें होती हैं। और वो देखते हैं आपसे क्या बातें करते हैं, First Morning उनकी आपसे बातें क्या होंगी सीरियस एक्सपेक्ट में, ठीक है ना। इनमें से कुछ कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो कि वो ऐसा करें। और जो आपका एक्सपेंसिव गिफ्ट होगा ना, वो थोड़ा सा ना आपको प्राइवेटली देंगे, सबके सामने नहीं देंगे वो आपको। वो ये चाहेंगे कि वो ये दिखाना नहीं चाहेंगे उन्होंने अपनी बीवी को क्या दिया, वो ये जानना चाहेंगे उनकी बीवी को लगा कैसा, बस इतना। तो वो प्राइवेटली आपको देंगे। मे बी कोई नेकलेस हो सकता है, मे बी कोई कोई और चीज़ हो सकती है, कोई ड्रेस हो सकती है, कोई एज इन कैश हो सकता है, कुछ भी मतलब वो आपको कुछ ऐसा देंगे। और हो सकता है आपके पूरे परिवार के लिए भी गिफ्ट्स दें कि जब आप अपने घर जाओ तो यही गिफ्ट्स लेकर जाओ, तो इस हिसाब से भी एक्सपेंसिव पड़ सकता है उनके लिए। वो मैंने होल्डिंग अ हार्ट, वो थोड़ा ना आपको घर की लेडीज़ के साथ कंफर्टेबल करना चाहेंगे, ठीक है। घर के मेल्स के साथ तो ठीक है, लेकिन घर की लेडीज़ के साथ अगर आपकी बन गई ना तो फिर सबका आशीर्वाद मिल जाएगा। तो वो यही कहेंगे कि घर में जो भी एक दो लेडीज़ होंगी उनके साथ तुम्हें कैसे रहना है तुम्हें पता है, मैं नहीं बताऊंगा। बस मैं इतना बता सकता हूँ व्यवहार कैसा है, स्वभाव कैसा है।
<coughs> सबके स्वभाव के बारे में बता रहे होंगे। वो ये देखेंगे आपके चेहरे पर किसी का स्वभाव सुन के ना कोई उदासी नहीं है। एज यू आर एक्सेप्टिंग आप एक्सेप्ट कर रहे हो कि ठीक है, ओके, चलता है, पता है, ओके, हो जाएगा। उन्हें आपकी ये क्वालिटी बहुत अच्छी लगेगी कि आप किसी चीज़ में कोई कंप्लेन नहीं कर रहे हो, आप मुँह नहीं बना रहे हो। और वो आपको समझाएँगे कि तुम्हारे आने से पहले ना मैं बताऊँ, हर कोई इस दिन का इंतज़ार कर रहा कब वो आएँगी और कब हम उसे जी भर के प्यार करेंगे। चाहे अभी तुम्हें लग रहा हो कि सब थोड़े थोड़े से मतलब ऐसे हैं, कोई खुल के बात नहीं कर रहा, जैसे कि तुम, लेकिन वक्त के साथ साथ देखना तुम्हें इतना प्यार मिलेगा ना कि तुम खुद अपने घर परिवार वालों को बताओगे कि तुम्हारे ससुराल में तुम्हें कितना प्यार करते हैं, कितना ज़्यादा। आप उनके ना होठों पे ऐसे उंगली रख देते हो और कहते हो कभी कभी ना हमें खुद की नज़र लग जाती है, इसलिए जो होगा वक्त पे देख लेंगे, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि ईश्वर ने मेरे लिए अच्छा परिवार और अच्छा पति चुन रखा था, जिससे मेरी बन गई और मैं आ गई यहाँ पर। तो जब वो इतनी पॉजिटिविटी आप में देखते हैं ना, इतनी नॉलेजेबल बातें आपकी सुनते हैं, मतलब उन्हें आप बहुत ही नॉलेज नॉलेजेबल लगते हो, उन्हें आप बहुत अंडरस्टैंडिंग लगते हो, ऐसा नहीं बहुत इमेच्योर या कुछ ऐसा। आप बहुत मेच्योरिटी से चीज़ों को हैंडल करोगे, चाहे वो आपका काम हो, चाहे वो आपका घर का एक क्या कहते हैं ना, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, बाहर की घर की, दोनों आप बैलेंस करोगे। और जब आप ये करोगे ना, उनका दिल चाहेगा कि वो आपको आगे से आगे बढ़ता देखे। बट वो ना, सच बताऊँ तो आपकी चीज़ों को लेकर थोड़े प्राइवेट रहते होंगे। ठीक है, उन्हें अच्छा लगता है सबसे खुशियाँ बांटना, लेकिन आपके आने के बाद वो आपकी खुशियों को ना थोड़ा प्राइवेट रखा करेंगे। Like you have achieved something, तो पहले वो उस चीज़ को प्राइवेट कर रखेंगे, जब तक कि वो बिल्कुल दिख नहीं जाता तब वो बाद में सबको बताएँगे, है ना। तो इसीलिए वो पहले से ही चीज़ों को थोड़ा सा रिजर्व्ड रखेंगे, जिससे कि बाद में जाकर किसी के मन में कुछ you know कोई गलत भावना ना आए। ओके, तो आपकी फर्स्ट मॉर्निंग बहुत प्यारी जाएगी। एंड स्पेशली आपकी फर्स्ट मॉर्निंग उनकी एक दिली तमन्ना होगी कि वो आपकी हेयर्स को कॉम करें। पता नहीं क्यों उन्हें आपकी हेयर्स को कॉम करना, आपको थोड़ा एडोर करना, आपको सॉफ्टली टच करना, हेल्प करना चाहेंगे। आपके साथ थोड़ा सा समय वो काम की बातें भी करना चाहेंगे। लाइक आपका थोड़ा ऑफिस वर्क हो गया, या फिर वो चाहते हो कि शादी के बाद हम ये काम साथ मिल के करें, तो कुछ ऐसा प्लान आपके साथ डिस्कस करें, या फिर वो एकदम से ऐसी चीज़ें ना करें, लेकिन हाँ धीरे धीरे ऐसी चीज़ें आपसे डिस्कस करने लग जाए। और if you are if you want to study after marriage, वो आपको सपोर्ट करेंगे। ठीक है, तो बहुत अच्छी रीडिंग आई है, बहुत अच्छी। दो ही मेन बातें आ रही हैं, एक तो कि आप बुलाओ तो वो पक्का आएंगे, लेकिन अगर आप नहीं बुलाओगे ना तो आपको स्टेयर करते रहेंगे, कब आप बुलाओगे, कब आप बुलाओगे, कब आप बुलाओगे, आपके इंतज़ार में सुबह से शाम क्यों ना हो जाए, आएंगे, खुद से भी आएंगे, लेकिन खुलकर तब आएंगे जब आप एकदम ना उन्हें अपनी ओर बुलाओगे। ठीक है, थोड़े शर्माते होंगे ना इसलिए। तो लेट्स सी, कुछ मैसेजेस, बहुत अच्छी रीडिंग आई है आप लोगों की भी। Your strength is your soul which is so pure. तो आपकी कह रहे हैं आपकी आत्मा ही आपका स्ट्रेंथ है, एंड दैट इज़ ट्रू। आप जितना अंदर से अच्छे होगे, आप ऑब्वियसली बाहर से भी उतने अच्छे कार्य करोगे, और आपकी अच्छी गुडनेस ही आपकी स्ट्रेंथ बनेगी। पेशेंस फॉर यू, पेशेंस होगा, ऐसा नहीं बहुत इम्पेशेंट हो रहे हैं, कहीं कहीं आपको छेड़ रहे हैं या बुला रहे हैं या आपको मतलब परेशान कर रहे हैं, इंटरप्ट कर रहे हैं, ऐसा नहीं करेंगे। आपको बस वो लविंगली स्टेयर करेंगे या लविंगली हेल्प करेंगे, लविंगली बात करेंगे, परेशान नहीं करेंगे। ठीक है। एंड रिलेटिव होम, हो सकता है कि अगर आप किसी रिलेटिव के होम जाएं तो वो आपको थोड़ा सा आ, पहले ही समझा दें कि वहाँ पर कैसे लोग होंगे। और अगर मान लो आप किसी रिलेटिव के होम जाते हो ना, तो उस वक्त वो आप वो लोगों को ना खेलने नहीं देंगे आप लोग आपके साथ। कैसे? बातों बातों में वो आपसे कहेंगे कि अपनी कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन किसी भी रिलेटिव को मत बताना, क्योंकि हम किसी पे ट्रस्ट नहीं करते। तो वहाँ पे वो आपको थोड़ा सा प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है, आपको प्रोटेक्ट करेंगे। Original, be original, eye contact why, तो ये तो आ ही रहा था, आई कॉन्टैक्ट करेंगे, रिलेटेबल आ रही है पूरी रीडिंग। एंड अरेंज मैरिज हो सकती है आप में से बहुत लोगों की, ठीक है।
And strong loving bond होगा आप दोनों का। एंड वी है बरसात की धुन, ये एक बहुत प्यारा सॉन्ग है, सुनिएगा। दिल कूदने लग जाता है कब जब आप उनके सामने होते हो। एंड वो सबसे ज़्यादा नोटिस करेंगे आप पूरे दिन में कितना स्माइल करें, वो लिटरली नोटिस करेंगे। लेट्स डांस टुगेदर, उन्हें आपसे डांस करना होगा। अपनी शादी के पह-, शादी के बाद पहला जो दिन आएगा वो डांस करे बिना नहीं बता सकते होंगे। हो सकता है वो भाई उन्हें डांस करना बहुत पसंद हो। नो थर्ड पार्टी सिचुएशन, किसी को बीच में आने ही नहीं देंगे। एंड लास्ट देखते हैं, sharing happy moments together. Yes, बहुत अच्छी बातचीत होगी, अच्छे अच्छे पल डिस्कस होंगे, वो आपसे बहुत बात करेंगे, वो पूरा दिन आपसे बात करते बिता सकते हैं। बस आप एक बार उनको मौका दो। <laughs> सो, ये था आज का एक बहुत ही प्यारा टॉपिक, बहुत प्यारी रीडिंग। बस आ, अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताइएगा, और थोड़ा कष्ट हुआ हो तो क्षमा करिएगा। तो चलिए एक साथ बोलते हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, श्री श्री राधे गोविंद श्याम हरि बोल, श्री राधे।